हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आप ही के चैनल में। आज हम बात करेंगे yes bank के बारे में। पिछले सात दिन की गिरावट के बाद आज एक ग्रीन कैंडल बनाया है yes bank ने। जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था फ्रेंड्स, ये सत्रह रुपए पर आकर वहाँ से रिवर्सल ले सकता है। आज उसी प्रकार से yes bank देखने को मिला है। जब ये नाइनटीन रुपीज़ या ट्वेंटी रुपीज़ पर था तब में मैंने आपसे कहा भी था, इस समय इसमें निवेश मत कीजिए, ये दोबारा से अपॉर्चुनिटी देगा नीचे के लेवल पर बाई करने के लिए। आप मेरे पिछले वीडियो जाकर देख सकते हैं फ्रेंड्स, ऐसा ही होता हुआ दिखा है yes bank में। इसने सिक्सटीन रुपीज़ सेवेंटी फाइव पैसे का लो बनाकर दोबारा से एक ट्रेंड रिवर्सल दिया है फ्रेंड्स। आप कई यूट्यूबर्स के वीडियो देखते हैं और ब्लाइंडली उन्हें बिलीव कर कर बड़ी मात्रा में शेयर्स उठा लेते हैं और जाकर फंस जाते हैं। हमें ब्लाइंडली किसी भी स्टॉक में निवेश नहीं करना है फ्रेंड्स, ये आपके मेहनत का पैसा है, इसे सही डायरेक्शन में निवेश करना है। और आपका लेवल अगर नहीं आता है तो हम वेट करेंगे, नहीं तो दूसरे स्टॉक्स जो हाई पोटेंशियल स्टॉक्स है उन पर फोकस कर कर हम उसमें निवेश करेंगे। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हमेशा की तरह एक रिमाइंडर दे देता हूं दोस्तों, आपको इस वीडियो में एक परसेंट का भी नॉलेज मिला है तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और उसके बाजू जो बेल की घंटी है वो भी दबा दीजिए, इससे हमें वीडियो बनाने में प्रोत्साहन मिलेगा। आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं एक डिस्क्लेमर के साथ। सबसे पहले हम इसका परफॉर्मेंस देख लेते हैं। ये अभी ट्रेंड कर रहा है सेवेंटी रुपीज़ फोर्टी पैसे पर। अगर हम परसेंटेज में देखें तो 1.75% का अपसाइड मूवमेंट दिखाया है फ्रेंड्स। अगर आप इस ग्राफ को देखेंगे तो आप देख सकते हैं स्टार्ट ऑफ the day इसमें गिरावट थी, ये नीचे गया था सिक्सटीन रुपीज़ सेवेंटी फाइव पैसे पर। इसके बाद एक अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स, जो कि इंडिकेट करता है कि यहाँ से तेजी पकड़ता हुआ दिख सकता है yes bank. ये ओपन हुआ था सेवनटीन रुपीज़ टेन पैसे पर, ये हाई लगाया सेवनटीन रुपीज़ सिक्सटी पैसे और लो लगाया सिक्सटीन रुपीज़ सेवेंटी फाइव पैसे। चलिए नेक्स्ट हम एनएसई पर देख लेते हैं कैसा कारोबार है। आपका ध्यान मैं एक सेकंड के लिए बाइंग क्वांटिटी और सेलिंग क्वांटिटी की तरफ आकर्षित करना चाहूँगा फ्रेंड्स। यहाँ आप देख सकते हैं बाइंग क्वांटिटीज की जगह पर two crore ninety six lakhs ninety five thousand के बाइंग ऑर्डर्स लगे हुए हैं और सेलिंग के साइड पर आप देख सकते हैं one crore eighty three lakhs fifty thousand के सेलिंग ऑर्डर्स लगे हुए हैं, यानी कि वन करोड़ का डिफरेंस है बाइंग एंड सेलिंग के बीच और बाइंग ऑर्डर्स में वन करोड़ बाइंग ऑर्डर्स लगे हुए हैं फ्रेंड्स। तो यानी कि आप समझ सकते हैं कि एग्रेसिवली बायर्स बाय कर रहे हैं और limited number of sellers available है मार्केट में सेल करने के लिए। यहाँ क्वांटिटी ट्रेडेड है ten crore fifty three lakhs forty thousand की क्वांटिटी ट्रेड हुई है और three crore forty seven lakhs thirty four thousand की डिलीवरी उठाई गई है। परसेंटेज में देखें तो 32.97% की डिलीवरी उठाई गई है। तो देखा फ्रेंड्स आपने कि बाइंग ऑर्डर्स बड़ी मात्रा में लगे हुए हैं, जो इंडिकेट करता है कि बायर्स एग्रेसिव है, जिससे ये पर्टिकुलर स्टॉक का प्राइस ऊपर जाएगा। चलिए अब हम बीएसई पर भी देख लेते हैं। यहाँ देख सकते हैं आप क्वांटिटी ट्रेडेड है one crore forty five lakhs twenty five thousand के बाइंग ऑर्डर्स लगे हुए हैं और डिलीवरेबल क्वांटिटी देख सकते हैं आप यहाँ forty seven lakhs fifty five thousand की डिलीवरी उठाई गई है। परसेंटेज में देखें तो 32.74% की डिलीवरी उठाई गई है।
चलिए नेक्स्ट हम चार्ट पर डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं लगभग सेवन टू एट डेज की गिरावट के बाद आज एक डोजी कैंडल बनाया है फ्रेंड्स, जो कि इंडिकेट करता है अभी भी काफी कंफ्यूजन है मार्केट में yes bank को लेकर। अगर हम आरएसआई देखें, यहाँ आप देख सकते हैं इंडिकेटर जहाँ पर 32.64% बता रहा है आरएसआई, जो कि ओवरसोल्ड के जोन में है फ्रेंड्स। तो यहाँ से कभी भी ट्रेंड रिवर्सल हो सकता है। और आप यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड्स, सपोर्ट और रेसिस्टेंस सेवनटीन रुपीज ट्वेंटी फाइव पैसे का रेसिस्टेंस है जो ब्रेक नहीं कर पाया yes bank, और सिक्सटीन रुपीज सिक्सटी पैसे का सपोर्ट है। इसके बीच में ही जगलिंग कर रहा है ये पर्टिकुलर स्टॉक। नेक्स्ट इसका रेसिस्टेंस रह सकता है एटीन रुपीज फिफ्टी फाइव पैसे। इस पर्टिकुलर स्टॉक में गिरावट के लिए बहुत कम जगह बची हुई है फ्रेंड्स, क्योंकि ये ऑलरेडी काफी गिर चुका है और मुझे लगता है कि यहाँ से तेजी पकड़ता हुआ दिखेगा yes bank. और जो लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाह रहे हैं उनके लिए तो ये बहुत अच्छा लेवल है। यहाँ पर आप फ्रेश बाइंग कर सकते हैं और जब भी बाइंग कर रहे हैं तो एसआईपी में इन्वेस्ट कीजिए, यानी कि आपके इन्वेस्टमेंट को थर्टी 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 परसेंट में स्प्लिट कर कर निवेश कीजिए, ताकि अगर गिरावट भी हो तो आपको एवरेज करने के लिए मौका मिले। फ्रेंड्स, अगर आपने yes bank में निवेश किया है तो कौन से लेवल पर बाइंग की है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और आप प्रॉफिट में हैं लॉस में हैं वो भी मेंशन करिएगा, ताकि औरों को भी पता चले कितने लोग प्रॉफिट में हैं। चलिए इसी के साथ मैं अपना वीडियो वाइंड अप करता हूँ। फ्रेंड्स, ये तो मेरे व्यूज़ थे। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लेकर ही इन्वेस्ट कीजिए। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो इसे लाइक कर कर इनकरेज करिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए। उसके बाजू जो बेल की घंटी है वो भी दबा दीजिए, ताकि आपको इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। धन्यवाद।